Hello friends, welcome to my YouTube channel Amita's kitchen, कुछ मीठा कुछ नमकीन। आज मैं आप अमिता's किचन में लेके आई हूँ मटर और कुलचे की रेसिपी। तो मैं आपको सबसे पहले दिखा देती हूँ। मैंने देखिए one and one and half cup मटर लिया है मेजरिंग बाउल से इससे, और उसके बाद उसको ओवरनाइट सोक करके रख दिया अच्छे से धो के। और उसके बाद देखिए मैंने तो ओवरनाइट सोक करके रात में ही रख दिया था क्योंकि टाइम बचेगा। मैंने कहा आपको मैं दिखाती हूँ रेसिपी। तो ये देखिए मैंने वन एंड हाफ कप ये मटर सोक करके रख दिए थे ओवरनाइट। इतना पानी डाला था इसमें कि जितने मटर थे दुगना पानी डाल के रख दिया था। अब ये देखिए मेरे मटर अच्छे से सोक हो गए। अब इनको हमें करना क्या है, सबसे पहले हम इसको प्रेशर कुकर में डाल के इनको, ये देखिए सारे मटर शिफ्ट कर लेंगे इस पे, और इसमें पानी डालना है। जैसे डेढ़ कप मटर थे, इसको थ्री टाइम्स इसका पानी डालेंगे हम। अराउंड थ्री कप हो गया, फोर एंड हाफ कप, मतलब ऐसा ऐसा एग्जैक्ट नहीं है पर अराउंड इसका थ्री टाइम्स आप पानी डालिए, क्योंकि ये फूल के थोड़े से, ये थोड़े से बड़े हो जाते हैं, मतलब फूल जाते हैं मटर काफ़ी। और इसमें हम थोड़ा सा approx one spoon around salt डाल देंगे, ज़्यादा नहीं। बाकी हम जो ज़्यादा करना होगा और डालने की ज़रूरत होगी तो वो हम बाकी डालेंगे। बाकी इसमें हमने चटनियाँ वगैरह ऐड करनी है, उसमें भी सॉल्ट होता है, तो इसलिए अभी हमने वन स्पून इसमें सॉल्ट डाला है। चलिए इसको हम प्रेशर कुकर बंद करके इसको दो विसल दिलवा लेते हैं। दो विसल होने के बाद इसको around medium to slow flame पे हम कर देंगे। दस मिनट के लिए इसको बॉईल कर लेते हैं, फिर देखते हैं ये हमारे बॉईल हो गए कि अभी और कर दें। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको पंद्रह मिनट के लिए अच्छे से बॉईल कर लिया है। पंद्रह मिनट में बिल्कुल दस मिनट में मैंने चेक किया था तो हल्की सी कसर थी, तो ये फिफ्टीन मिनट्स में बिल्कुल बिल्कुल परफेक्ट हो गए हैं मटर हमारे बॉईल। अब हमने इनको बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। देखिए सारे मटर मैं ये इस बाउल में बड़े ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। ये देखिए मैंने सारे ट्रांसफ़र कर लिए। अब हम इसको मटर को बनाने के आपको इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ और आपको आ, कैसे बनाना है ये भी बता देती हूँ। मटर को तो हमने बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है, अब बाकी जाइए मैं आपको उसके इंग्रेडिएंट्स दिखा देती हूँ। ये एक बड़े साइज़ का फाइनली चॉप्ड अनियन लिया हुआ है मैंने, तीन से चार, चार ग्रीन चिलीज ली हुई है कटी हुई, आ, ये चटनी ली हुई है इमली की, और ये हरा धनिया है और ये हरी चटनी है धनिया की, और ये ड्राई स्पाइसेस हो गए। तो अब हम इसको मटर बनाना कैसे मैं आइए मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले बनाना बहुत ही आसान है पर बनता भी बहुत ही टेस्टी है। सबसे पहले हम इसको मटर को रखेंगे और उसमें हम ये जो हमने प्याज और धनिया चटनियाँ वगैरह डाल लेते हैं। सबसे पहले इसमें हम ये जो हमने ये प्याज काटा हुआ था, हम इसमें ये डाल देंगे। देखिए, प्याज अगर आप नहीं खाते हैं तो भी कोई इशू नहीं है, आप बिना प्याज के भी ये मटर बना सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। उसके बाद ये ग्रीन चिलीज डालनी है, मैंने आपको बता दिया है। अब बाकी आप इसमें अगर कम डालना चाहते हैं तो आप ग्रीन चिलीज कम कर सकते हैं। उसके बाद ये हरा धनिया है कटा हुआ, थोड़ा सा रख लेती हूँ, बाकी मैं डाल दूँगी। अब बाकी बची देखिए ग्रीन चटनी और इमली की चटनी की। अब आपको देखिए इमली की चटनी में गुड़ होता है, तो हमें ये वैसे भी मैं शुगर थोड़ा बैलेंस करने के लिए डाली डालती, पर नहीं डालूँगी क्योंकि इसमें गुड़ है। तो मैं अब देखिए अगर आपको खट्टा साइड पे ज़्यादा पसंद है तो आप ग्रीन चटनी ज़्यादा डाल लीजिएगा। अराउंड देखिए इसमें दो स्पून भर के और थोड़ी सी और ये ग्रीन चटनी इजीली डल जाएगी। अब ये वाली चटनी, इमली की चटनी, ये मैंने दो चम्मच डाली है, बल्कि ये थोड़ी सी मैं और डालूँगी। चटपटी बनानी है मेरे को, मटर बहुत चटपटे अच्छे लगते हैं, और थोड़ी सी ग्रीन चटनी भी डालेंगे। अब अराउंड सोच लीजिएगा तीन से चार आ, आ, स्पून आ, ये ग्रीन चटनी डली है और अराउंड थ्री स्पून मैंने ये चटनी डाली है। अब ये देखिए हमारी सारी चटनियाँ डल गई हैं। अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं। अगर आप इसमें डालना चाहते हैं तो थोड़ा सा, अब अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा पतला करना है या कुछ आपका पानी की क्वांटिटी कम रह गई है, तो आप इस टाइम पे इसमें थोड़ा सा बॉइल्ड वाटर ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा गुनगुना पानी हो, ये देखिए, क्योंकि ये बना के अगर आप रखेंगे ना तो ये वैसे भी पड़े पड़े थिक हो जाएगा, तो थोड़ा सा तो इसमें पानी ऐड हो सकता है। मुझे लग रहा है मुझे भी थोड़ा सा पानी ऐड करना है। ये देखिए ये हो गया, देखिए अच्छे से मिक्स हो गया। अब बची है ड्राई स्पाइसेस की बारी। अब मुझे लग रहा है थोड़ा सा पानी भी ऐड करने की ज़रूरत है, तो थोड़ा सा पानी भी मैं गर्म कर लेती हूँ। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देती हूँ। ये देखिए मैं इस टाइम पे इसमें थोड़ा सा ज़रा सा पानी ऐड करूँगी, ज़्यादा नहीं करूँगी, बस बाकी आप देख लीजिएगा। ये देखिए मैंने हल्का सा गुनगुना पानी ऐड कर दिया इसमें। ये देखिए अगर आपने तुरंत सर्व करने हैं, तुरंत बनाने हैं, तो आपको जैसा एज इट इज़ दिख रहा है जिस समय आप बना रहे हैं उतना ही थिक चाहिए तो वो ठीक है, पर अगर थोड़ी देर बाद सर्व करना और बना के रखना है तो ये देख लीजिए इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ा थोड़ा सा हल्का सा इस टाइप से होना चाहिए। अब चलिए मैं इसमें ड्राई स्पाइसेस डाल देती हूँ।
ये देखिए, सबसे पहले नमक चटनी में भी था, इमली की चटनी में भी था और हरी चटनी में भी था। तो नमक आप एक बार ही डालने से पहले टेस्ट कर लीजिएगा कि आपको लग रहा है कि नमक की कितनी ज़रूरी है। मेरे को थोड़ा सा डालना है ये नमक मैंने डाल लिया और उसके बाद मैं डालूँगी देखिए ये ज़ीरा पाउडर। अराउंड एक स्पून भर के आराम से ज़ीरा पाउडर डल जाएगा इसमें। और हाफ़ स्पून ये ब्लैक पेपर डल जाएगी। इसके बाद ये थोड़ी सी डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च और दूसरी कुटी लाल मिर्च हाफ़ स्पून। और थोड़ा सा इसमें डालेंगे ये वन फोर्थ स्पून गरम मसाला। देखिए हमारे सारे स्पाइसेस डल गए हैं और अब इस टाइम पे अब हम इसमें डालेंगे ये देखिए थोड़ा सा अगर आपको खट्टा चाट वाला वो करना है तो हाफ़ लेमन जूस निकाला है मैंने। ये देखिए, ये भी इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से ये देखिए मिक्स कर देंगे। ये देखिए, हमारी वैसे मटर की चाट, ये मटर तैयार हो गए। इसको आप सूखा खाना चाहते हैं तो एज it is खाइए इसको। बाकी अगर खट्टा मीठा आप थोड़ा सा और नमक अपने हिसाब से देख लीजिएगा, जो ऐड ऑन करने की आपको ज़रूरत लग रही है वो कर लीजिएगा। बाकी ये परफेक्ट खाने के लिए रेडी है। बिल्कुल चटपटी मटर की चाट कुलचे के साथ, मटर कुलचे के साथ खाइए, एज ए चाट खाइए। अगर इसको चाट की तरह खाना है तो आप इसको बना के पापड़ी चाट के ऊपर डाल के खा सकते हैं। कई तरीके से आप इसको खा सकते हैं। अब ये देखिए, ये हमारी मटर की चाट रेडी हो गई है खाने के लिए। अब हम इसको कुलचे के साथ सर्व करेंगे। इसमें मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहती हूँ। अगर आप इसमें ऊपर से, वैसे तो इसमें देखिए मैंने ऑयल बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया, आपने देखा जो डाइटिंग कर रहे हैं तो उन सबके लिए तो ये बहुत सही है, पर एक थोड़ा सा मैं तड़का भी आपको इसके ऊपर से बताना चाहूँगी। देखिए उसकी ज़रूरत नहीं है, अगर आपको लग रहा है वो आपने वो फ्लेवर देना है उसको तो आप लगाइए, नहीं तो अदरवाइज़ ये आपकी मटर की चाट तैयार है। आइए मैं वो एक तड़का भी आपको बता देती हूँ। तड़का लगाने के लिए देखिए मैंने एक टीस्पून घी लिया है। आप कोई भी रिफाइंड ऑयल, आप जो भी ऑयल यूज़ करना चाहते हैं, एक टीस्पून ऑयल लिया है। मैं उसमें अराउंड देखिए हाफ स्पून करीब जीरा डाल दूंगी। इसको अच्छे से, ये तड़का ऑप्शनल है, आप लगाना नहीं चाहते हैं नहीं चाहते वो आपकी चॉइस है। वैसे मटर खाने के लिए तैयार है। अब ये हो गया, इसमें थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे और इसमें हम थोड़ी सी डालेंगे वन फोर्थ स्पून, देखिए ज़्यादा है, वन फोर्थ स्पून हींग डाल देंगे इसमें।
ये देखिए, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारा तड़का बन गया है। अब इसको हम गैस बंद कर देंगे। ये देखिए, बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम इस तड़के को, अगर आपने तड़का लगाना है तो इस तड़के को जब आप सर्व कर रहे हो उस समय ऊपर से डालिएगा, पहले से नहीं लगा के रखिएगा। इसको ऊपर से उसी समय डालिएगा, जो उसकी एक फ्लेवर हींग का और कलर भी आ जाएगा कश्मीरी लाल मिर्च से। तो चलिए हम इसको उस पर मटर के ऊपर डाल देते हैं। ये देखिए, हमारे तड़के को हम इसके ऊपर डाल देते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये हमारा मटर की चाट तड़के वाली, अगर आप तड़का लगाना चाहते हैं तो वो भी रेडी हो गई है। अब इसको चलिए हम सर्व कर देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मेरे मटर कुलचे बिल्कुल खाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। आप इनको बनाइए, दोनों तरीके से ट्राई करिएगा। आप चाहें तो बिना तड़के के भी बनाइएगा और तड़के वाले भी, दोनों तरह से बनाइएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसे लगे। और आप मेरे वीडियोस देख रहे हैं, आपको कैसे लग रहे हैं ये भी बताइएगा। अगर अच्छे लग रहे हैं मेरे वीडियोस तो फिर आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करिए, मेरे वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। Thank you friends, thank you so much.